हेलो एंड बेलकम दोस्त मैं हूँ रविन कुमार और आप देख रहे हैं वाइफाई दो चैनल सिंपली इंडिया में लॉंच हो चुका है रियलमी का नार्जो सिरीज जो की मैं रियलमी के नार्जो सिरीज 10A पर एस्पेसल वीडियो बना कर अपलोड कर चुका हूँ अगर आप लोग को रियलमी नार्जो 10A के बारे में वीडियो देखना है तो उसका आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा और अभी मैं आपसे इस वीडियो में बात करने वाला हूँ फुल रियलमी नार्जो 10 के बारे में पूरा इस बिस्तार से मैं रियल एस्पेसिकेशन बताने वाला हूँ आपके सामने पूरा पिस्तार से बात करेंगे इस वीडियो में रियल्मी नार्जो 10 के बारे में पूरा एस्पिकेशन बताएंगे तो बस आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही चैनल पे नए हैं पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करकर बेल नोड़ पेशन दबा दीजेगा और साथ ही आप हमें टेलिग्राम पे फोलो कर सकते हैं उसका लिंक वीडियो के नीचे आपको मिल जगा आप वहाँ पे जाकर हमें फोलो कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं तो अगर मैं बात करूँ Realme Nargo 10 के बारे में तो यहाँ पे Realme Nargo 10 में Android 10 पर आधारित Realme UI पे चलता है इसका मैं बात करूँ आपको डिस्पले से सुरुआत करूँ तो डिस्पले आपको इसमें दिया जारा 6.5 इंच का Full HD प्लस IPS डिस्पले आपको देखने को मिलेगा जो कि यहाँ बहुत ही बेहतरी अच्छा डिस्पले देखने को मिल रहा है और अगर मैं इसका अगला बात करूँ कुछ camera सेंपल की तो camera आपको इसमें rear camera wide setup camera देखने को मिलेगा जी हाँ पिछले हिस से पर आपको चार camera देखने को मिलेगा तो मैं अगर पहला केमरा की बात करूँ तो 48 मेगा फिक्सल का आपको प्रैम्डी सेंसर केमरा देखने को मिलेगा और वहीं पे आपको सेकेंडरी केमरा 8 मेगा फिक्सल का वाइड एंगल केमरा देखने को मिलेगा और यहाँ पे तीसरा केमरा टू मेगा फिक्सल का और चौथा केमरा भी आपको टू मेगा फिक्सल का देखने को मिलेगा और यहाँ पे सेलफी के लिए वही पहले वाला वाटर ड्रॉप नौच देखने को मिलेगा जो की आपको 16 मेगा फिक्सल का आपको सेलफी केमरा देखन को मिलेगा जी हां तो अब बात कर लेते हैं इसका मैं आपको प्रोसेसर का जो की स्मार्ट फोन का अहम इस्सा होता है प्रोसेसर जो इसका प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर दिया गिया इसमें MediaTek Helio का G18, आप इसमें अराम से PUBG खेल सकते हैं, कोई प्रोब्लम नहीं है, लेकिन कभी-कभी बीच इसमें थोड़ा बहुत आपको lag देखने को मिलेगा, लेकिन ज्यादा कोई भी प्रोब्लम नहीं होने वाला है, जो कि यह प्रोसेसर एक नया प्रोसेसर है, Helio G18, तो अब म मैं इसकी बात कर लूँ, रेम और स्टोरेज की, तो मैं बता दूँ, आपको इसमें बस एक बेडियन्ट देखने को मिलेगा, जी हाँ, 4GB रेम और 128GB का स्टोरेज, और इसमें एक अच्छी बात है, कि आप इस फोन में 256GB तक का MicroSD Card को घूसेर सकते हैं, जी हाँ, आप अलग से भी MicroSD Card को लगा सकते हैं, तो इसका मैं अगर प्राइज का बता, मतलब बात करूँ, तो आपको इसमें प्राइज परने वाला है 11,999 रूपीज, यानि आपको 4GB रेम और 128GB एस्टोरेज का पड़ेगा 12,000 रूपे, जी हाँ, यह बहुत ही अच्छी बात है, और यहीं पर अब बात आती है, आपको बताना की इसका बैटरिक बेकप क्या है, तो बैटरिक की आप कोई भी चिंता नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसमें 5000 mh का बड़ी बैटरिक देखने को मिलेगा, और साथी आपको इसमें 18W का फास चार्जिंग देखने को मिलेगा, जो कि आपको चार्जिंग टाइप C पोर्ट देखने को मिलेगा, साथी आप इसमें रिवर्सिंग चार्जिंग का भी यूज कर सकते हैं, जो कि यह एक बहुत अच्छी बात है, तो आप सोच रहे होंगे कि इस प्राइज रेंज में एफ पहला 48 मेगा फिक्सल का सेलफी, आपको 16 मेगा फिक्सल, तो इस रेंज में आपके लिए एफोन बेहतर हो सकता है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करें, साथी अगर आप लोग रियल मी ना जो 10A के बारे में इस पर फ्रेक्सित द देखना चाते हैं, तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिलेगा, आप वहाँ पर जा कर देख सकते हैं, साथी चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट किया है, तो चैनल को सस्क्राइब करकर बेल नोटिकेशन दवा दिजे, और आप हमें अच्छे अच्छे ओफर फाने क के लिए ओफर से अपडेट रहने के लिए आप हमें टेलिग्राम पे जोईन कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के नीचे मिलेगा, टेलिग्राम पे जरूर जोईन करें, तो आज के लिए बास इतना ही, फिल्म इलते हैं इसी तकाचे वीडियो पर जैहिन वंदे मात्तरम